सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं साहिबा कौर, हम आ गए फिर से रिएक्शन करने।
सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका फ्रेंड विकी। आज हम आ गए हैं रिएक्शन करने और ये रिएक्शन है Nepal के ऊपर और India Nepal के ऊपर।
बिल्कुल
I don't know why सीमा विवाद चल रहा है यार, क्यों चल रहा है? भाइयों में ऐसा क्यों है यार? हम इतने टाइप से इतने प्यार से रह रहे थे, मतलब कुछ यार डिस्प्यूट को लेके कुछ हो रहा है पंगा।
बिल्कुल।
Kalapani लिम, Limpudhara एंड लिपुलेख को लेकर दोनों के बीच लड़ाई क्या है, क्यों हो रही है भाई?
Nepal तो I think
मैं यार ये देख रहा था तो हमने सोचा कि भाई देखिए हमारे भाइयों में क्या प्रॉब्लम हो गया ना, हम दोनों में इतना प्यार मोहब्बत है, है ना, दोनों यहाँ तक, हाँ, और यहाँ तक कि हमारा वीज़ा भी नहीं लगता।
क्या प्रॉब्लम है। बिल्कुल, हम लोग इतने प्यार से रहते हैं।
हम हमने तो सोचा हम वीडियो बनाएंगे, हम वहाँ घूमने जाएंगे बिना वीज़ा के और आप सबसे मिलेंगे।
बिल्कुल
तो देखिए यार ऐसे क्या प्रॉब्लम आ गई है, ऐसा क्यों हो रहा है ना, तो इस पर रिएक्शन करना बनता था और हमें भी पता लगे और आपके साथ ना बैठ के देखते हैं और देखते हैं कि हमें क्या पता लगता है, फिर वो आपके साथ डिस्कस करते हैं, क्यों, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो देखना जरूरी है कि नहीं, है ना।
हाँ जी,
तो हमारी फैमिली के मेंबर हैं, हमें भी पता होना चाहिए, है ना, क्या प्रॉब्लम आ रही है।
बिल्कुल कि क्या प्रॉब्लम आ रही है।
चलो दोस्तों हम रिएक्शन करते हैं, बट उससे पहले आपके भाभी जी कुछ बोलेंगे।
पहले वही सब चीज़ें, आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलो, वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक करना ना भूलो, कमेंट्स करो, सजेशन दो हमें, और हमें ऐसे मोटिवेट कर, हाँ, और हमें ऐसे मोटिवेट करते रहो।
बेल आइकन को भी प्रेस करना कर देना दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह और सजेशन देना दोस्तों, हम आपके लिए इस तरह की बहुत सारी वीडियो बनाएंगे।
बिल्कुल करना, बिल्कुल वीडियो बनाते रहेंगे।
बट यार शेयर करो, शेयर नहीं हो रही है, Nepal से शेयर नहीं होती है।
शेयर नहीं हो रही वीडियो।
देखो बांग्लादेश से मुझे बहुत प्यार मिलता है, बट Nepal से कम मिल रहा है, इसलिए वीडियो ना आप नहीं पहुंचा रहे अपने दोस्तों का।
<laughs>
अगर आप चाहते मैं इस तरह कंटिन्यू रखूँ, आपके लिए और वीडियोस बनाऊँ तो पहुंचाएंगे ना पक्का।
पहुँचाए पहुँचाएंगे पहुँचाएंगे बिल्कुल। हाँ जी,
देखो आपकी भाभी जी भी बोल रही है ना। तो दोस्तों चलो रिएक्शन स्टार्ट करते हैं, कर दें, कर देते दोस्तों।
बिल्कुल।
Here we go.
Here we go.
Nepal की कैबिनेट ने एक अहम फैसले में Nepal का नया राजनीतिक नक्शा जारी किया है।
Okay,
इस नक्शे में Limpiyadhura, Kalapani और लिपुलेख को Nepal की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है।
Lipulekh दर्रा है I think.
Lipulekh, हाँ,
Nepal की कैबिनेट ने इसे अपना जायज दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानी शारदा नदी का स्रोत दरअसल Limpiyadhura ही है, जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है। भारत इससे इनकार करता रहा है। Nepal की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से लिपुलेख इलाके में सीमा सड़क के उद्घाटन के 10 दिनों बाद आया है। लिपुलेख से होकर ही तिब्बत, चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाए जाने के बाद Nepal ने कड़े शब्दों में भारत के कदम का विरोध किया था।
ओके ओके ओके,
भारत के कदम का विरोध काठमांडू में Nepal की संसद से लेकर काठमांडू की सड़कों तक दिखा। दरअसल छह महीने पहले भारत ने अपना नया राजनीतिक नक्शा जारी किया था, जिसमें जम्मू और कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और Ladakh के रूप में दिखाया गया था। इस नक्शे में Limpiyadhura, Kalapani और लिपुलेख को भारत का हिस्सा बताया गया था। Nepal इन इलाकों पर लंबे समय से अपना दावा जताता रहा है। Nepal के कृषि और सहकारिता मामलों के मंत्री घनश्याम भूसाल ने कांतिपुर टेलीविजन से कहा ये नई शुरुआत है, लेकिन ये नई बात नहीं है।
ये है लिपुलेख ना,
हम हमेशा से ये कहते आए हैं कि महाकाली नदी के पूरब का हिस्सा Nepal का है। अब सरकार ने आधिकारिक तौर पर उसे नक्शे में भी शामिल कर लिया है। हालांकि घनश्याम भूसाल ने ये भी कहा है कि इस मसले पर आधिकारिक हल के लिए भारत के साथ कूटनीतिक बातचीत जारी रहेगी। माना जा रहा है कि दोनों देशों के बीच विदेश सचिव स्तर की बातचीत कोविड 19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। सोमवार को हुए नेपाली कैबिनेट के फैसले के बाद माना जा रहा है कि Nepal की सरकार अपने अधिकारियों और स्थानीय निकायों को सरकारी दफ्तरों में इस नए नक्शे के इस्तेमाल के लिए कहेगी। इस नक्शे को शैक्षणिक संस्थानों में भी पढ़ाया जाएगा और दूसरे साझेदारों के साथ शेयर किया जाएगा। कालापानी और गुंजी के रास्ते लिपुलेख तक नई सड़क के उद्घाटन के भारत के एकतरफा फैसले के बाद Nepal ने कालापानी और लिपुलेख क्षेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया और काठमांडू में भारत के राजदूत और भारतीय विदेश मंत्रालय को Nepal की चिंताओं से अवगत कराया था।
ओके।
इससे पहले Nepal ने कहा था कि भारत ने जिस सड़क का निर्माण उसकी जमीन पर किया है, वो जमीन भारत को लीज पर तो दी जा सकती है, लेकिन उस पर दावा नहीं छोड़ा जा सकता। बुधवार को लिपुलेख विवाद पर Nepal के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने एक सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, जिसमें पूर्व प्रधानमंत्रियों ने भी हिस्सा लिया था। लिपुलेख वो इलाका है जो चीन, Nepal और भारत की सीमाओं से लगता है।
किंग Nepal और भारत के, है ना?
लिपुलेख में कथित अतिक्रमण के मुद्दे को लेकर Nepal में भारत विरोधी प्रदर्शनों का सिलसिला भी जारी है। Nepal के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली की सरकार ने इस सिलसिले में भारत के समक्ष लिपुलेख इलाके पर Nepal के दावे को दोहराते हुए कड़े शब्दों में कूटनीतिक विरोध दर्ज कराया है। उत्तराखंड के धारचूला के पूरब में महाकाली नदी के किनारे Nepal का दारचूला जिला पड़ता है।
ओके।
महाकाली नदी Nepal भारत की सीमा के तौर पर भी काम करती है। Nepal सरकार का कहना है कि भारत ने उसके लिपुलेख इलाके में 22 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्माण किया है। Nepal ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी Nepal ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। भारत चीन के बीच हुए समझौते को लेकर Nepal ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ था, तब भी Nepal ने दोनों देशों के समक्ष आधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्ज कराया था। Nepal का कहना है कि इस समझौते के लिए ना तो भारत ने और ना ही चीन ने उसे भरोसे में लिया, जबकि प्रस्तावित सड़क उसके इलाके से होकर गुजरने वाली थी। इस सप्ताह जब काठमांडू में भारत विरोधी प्रदर्शन अपने चरम पर थे तो Nepal ने बुधवार को एक और बड़ा फैसला किया। उसने पहली बार महाकाली नदी से लगे सीमावर्ती इलाके में आर्म्ड पुलिस फोर्स एपीएफ की एक टीम भेजी है।
ओके, तो ये बात है दोस्तों, अब समझ आया आ, क्या प्रॉब्लम। चलो आपको बताऊंगा, मुझे तो यही समझ आया कि आ, जो मतलब कि Ladakh वगैरह जाने का जो रास्ता है ना, तो वहाँ पे आ, वो बोल रहे हैं कि Nepal की वो जगह है, वहाँ पे India बोल रहा है कि वो अपना अधिकार जमा रहा है। तो दोस्तों अगर ऐसा कर रहे हैं तो बहुत गलत चीज़ है, ठीक है। बट एक्चुअली अब क्या है एक्चुअल मामला हमें नहीं पता है, तो है ना, डिस्क्राइब हमें फुल इंफॉर्मेशन नहीं है जैसा हमने देखा है ना।
तो नहीं पता है तो हम इसके बारे में कुछ नहीं बोल सकते। जो एज ए न्यूज़ मिली तो वो आपको बिल्कुल।
तो अगर ऐसा है तो गलत है दोस्तों। तो बट एक्चुअली ये मैं चाहता हूँ कि ये दोनों गवर्नमेंट को साथ में बैठ के प्यार से, भाई हैं यार दोनों, है ना, दोनों में क्या मतलब इतना लड़ाई नहीं होनी चाहिए, है ना।
मिल के प्यार से बिल्कुल।
तो प्यार मोहब्बत से ही सब सॉर्ट आउट करना चाहिए, है ना। चलो कोविड के बाद बोल रहे हैं कि दोनों साथ में बैठ के वो डिसाइड करेंगे, है ना।
बिल्कुल।
तो ये चीज़ थी हमारा रिएक्शन था दोस्तों। तो अगर आपको पसंद आया तो आपको शेयर करो, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को भी प्रेस करना है।
लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। करना है बिल्कुल।
इस तरह की वीडियो हम और बनाएंगे आपके लिए, और सजेशन जरूर देना दोस्तों।
बिल्कुल।
मिलते हैं नए वीडियो के साथ।
मिलते हैं नए वीडियो के साथ। बाय, टेक केयर, सत श्री अकाल दोस्तों।
बाय, टेक केयर, सब खैर, सत श्री अकाल दोस्तों।